तरीके से बनाया गया है, जो कि एलोवेरा, केसर और ग्रीन टी, ये तीनों को मिला के इसे तैयार किया गया। और आप जानते हैं कि ये तीनों अपने आप में बेहतरीन और यूनिक प्रोडक्ट है। एलोवेरा के भी सैकड़ों बीमारी में आपको काम करते हैं, केसर अपने आप में अमृत कहा जाता है और ग्रीन टी तो बेहतर है ही। आज ग्रीन टी का भी काफ़ी तेज़ी से चलन में आया है और लोग आज काफ़ी तेज़ी से इसे यूज करते हैं। आज आप बहुत सारे लोगों को देखते होंगे जो हर लोग इस तीनों चीज़ को अलग-अलग से सेवन करते हैं, यानी कि आप तीन चीज़ को न लेकर चाहें तो अपने सिस्टम में available aloe vera with kesar and green tea का सेवन कर सकते हैं, जिसका तीनों का बेनिफिट आपको मिलेगा। जैसे सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे एलोवेरा की, तो आपको बता दें कि एलोवेरा 200 से ज़्यादा पोषक तत्व से मिलकर बना होता है। इसमें 20 से ज़्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं और 18 से ज़्यादा एमिनो एसिड पाए जाते हैं और 12 से ज़्यादा विटामिन इसमें पाए जाते हैं। यानी कि कहा जाए तो ये इतने सारे गुणों से भरपूर अकेला एलोवेरा होता है, जिसका सेवन करके आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। दोस्तों इसके अगर फ़ायदे की बात करें तो आपका जो एलोवेरा है वो पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है, यानी कि आपके जो खाने नहीं पचने की समस्याएं हैं, अक्सर गैस बनना, कब्ज रहना, इसे भी ये बेहतर तरीके से दूर करता है। बहुत ज़्यादा एनर्जी बढ़ाता है, यानी कि आपके शरीर में जो तुरंत थकान महसूस होता है उसको ये दूर करके आपको एनर्जेटिक प्रदान करता है। उसके बाद दोस्तों आपके मेटाबॉलिज्म को सक्रिय बनाता है, यानी कि आपके शरीर में जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होते हैं उसको भी ये बढ़ाता है, जिससे कि आप हमेशा स्वस्थ और तरोताज़ा अपने आप को महसूस कर पाते हैं। दूसरी दोस्तों इसमें आपको मिला हुआ है केसर। अगर हम केसर की बात करें तो यह एक औषधि है जो कि ठंडे इलाके में पाया जाता है, यानी कि ज़्यादातर आप देखते होंगे केसर कश्मीर उश्मीर एरिया में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। और केसर जो है वो फूल के अंदर में निकाला जाता है, जो कि काफ़ी महंगा और कॉस्टली पाया जाता है। ये केसर जो है आपके त्वचा को सुंदर बनाता है, यानी कि आपके स्किन से संबंधित कोई भी समस्या है तो ये केसर आपको सुंदर और बेहतरीन बनाता है। ये आपके हार्ट को हेल्दी रखता है, यानी कि आपके दिल को मजबूत बना के रखता है, जो कि आपको हार्ट अटैक संबंधित कोई भी समस्या को नहीं आने देता है। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, जिससे कि आपके वजन को भी नियंत्रण करने में ये काफ़ी कारगर साबित होता है। और गैस और एसिडिटी को भी ये ठीक करता है। कैसा भी आपको पुराना से पुराना गैस एसिडिटी है उसे ये दूर कर देता है। आपके चेहरे के सभी दाग धब्बे को ये ठीक करता है। बहुत सारे लोगों को देखते होंगे उम्र के साथ चेहरा पे झुर्रियाँ आ जाती है, उसको भी ये ठीक करता है। और कहा गया है कि 100 सालों तक निरोग रखता है, यानी कि आपकी लंबी आयु का भी ये एक बेहतर विकल्प माना गया है। आज बहुत सारे लोग सिर्फ केसर को अलग से यूज़ करते हैं, लेकिन आप चाहें तो एक साथ एक जूस के रूप में आपको तीनों का मिश्रण मिला हुआ है, जिसका इस्तेमाल करके आप अपने आप को स्वस्थ, सुंदर और मजबूत बना सकते हैं। दोस्तों, हम तीसरा बात करेंगे ग्रीन टी की, जो कि आज के डेट में बात करें तो विदेशों से शुरुआत हुआ था और अपने इंडिया में काफ़ी तेज़ी से लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं वज़न को कंट्रोल में करने के लिए, क्योंकि ग्रीन टी का बहुत बड़ा फ़ायदा होता है जो कि शरीर से एंटीऑक्सीडेंट को बाहर निकालता है। यानी कि आपके शरीर के अंदर में जितने भी फालतू के चीज़ हैं, यानी कि जिसकी कोई शरीर को ज़रूरत नहीं है, उसको ये बाहर निकाल के आपको स्वस्थ रखता है। आपके शरीर के कार्य प्रणाली को सुचारू रूप से चलाने में मदद करता है और आपके पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है। यानी कि ग्रीन टी की कहा जाए तो बहुत सारे उपयोग है। आपके लीवर के सभी समस्याओं को दूर करता है, यानी चाहे वो आपका फैटी लीवर हो या लीवर डायलिसिस हो, किसी भी तरीके के आपको लीवर से समस्या है उसमें आपको ग्रीन टी काफ़ी फायदेमंद होता है। शरीर को हमेशा ताजगी बनाए रखता है और आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। और दोस्तों, आप आज देखते होंगे कि बहुत सारे लोग अपने वज़न को कम करने के लिए ग्रीन टी का भरपूर मात्रा में इस्तेमाल करते हैं, जो कि आपको इसमें ऑलरेडी मिला हुआ है। आप इसको इस्तेमाल करके हर दुख को दूर कर सकते हैं, क्योंकि ये जो तीन चीज़ों से मिलकर बना हुआ है, एलोवेरा, केसर और ग्रीन टी, ये एक यूनिक कॉम्बिनेशन है जो कि आपके अंदर हर एक बीमारियों को दूर करता है। जैसे शॉर्टली तौर पे अगर देखें जाए कि इस जूस को पीने से आपको क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, तो आपके वज़न कम करने में बहुत बड़ा कारगर होता है। अगर आप इस सिरप को कंटिन्यू छः से आठ महीना इस्तेमाल करते हैं तो कम से कम आपको आठ से दस के जी का वज़न कम हो जाता है, वो भी प्रॉपर आयुर्वेदिक तरीके से, कहीं से कोई साइड इफेक्ट नहीं। दूसरा, आपके ब्लड प्रेशर को एक कंट्रोल करता है। किन्हीं को हाई ब्लड प्रेशर या लो ब्लड प्रेशर का समस्याएं हैं तो उनको आप ये दे सकते हैं, जिससे कि आपको बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। स्किन से संबंधित सभी समस्याओं को ठीक करता है, चाहे वो आपको एक्जिमा हो, खुजली हो, या आपके चेहरे पे अक्सर दाग धब्बे आ जाते हों, चेहरा चेहरा आपके वाइट वाइट हो जाते हों, आपके स्किन पर किसी भी तरीके के समस्याएं हैं तो उसमें ये आपको कारगर साबित होता है। उसके आपके अर्थराइटिस में भी ये काफ़ी मददगार साबित होता है। उसके बाद आपके पेट के अल्सर को ठीक करने में ये कारगर साबित होता है। यानी बहुत सारे लोग को देखते होंगे कब्ज और गैस की वजह से पेट में अल्सर हो जाता है, यानी अक्सर पेट में जलन होते रहता है और उसका असर आपको मुंह में भी देखने का मिलता है कि उनके मुंह में अक्सर वाइट वाइट हो जाता है, जो कि काफ़ी दर्द करता है।
उसको भी ये ठीक करता है। आपके लीवर डिजीज़ को फ़ायदेमंद पहुंचाता है, यानी कि आपके लीवर से संबंधित जितनी भी समस्याएं हैं सारे के सारे समस्याओं को ये ठीक करता है, जिससे कि आपका लीवर हेल्दी रहता है। उसके बाद दोस्तों ये हार्ट को मजबूत बनाता है, यानी कि आपके दिल को हेल्दी रखता है, जिससे कि आप एकदम अपने आप को स्वस्थ रखते हैं। यानी कि दोस्तों देखा जाए तो ये आपके उम्र को भी तेज़ करता है, यानी कि उम्र आपका बढ़ाता है, आपके वज़न को कम करता है, जो कि आज के डेट में आपको जितने भी चीज़ों की समस्याएं हैं आपको अलग-अलग चीज़ों के लेने की ज़रूरत नहीं है, आप एक साथ इसे इस्तेमाल करके आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसका यूज़ आप 10 एम एल मॉर्निंग में और 10 एम एल इवनिंग में खाना खाने से एक घंटा पहले लेना है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ का ख्याल रखना है कि ठंडा पानी के साथ भी आपको इसको ले सकते हैं, लेकिन जब आप इसको लें तो पानी भरपूर मात्रा में पिए, यानी कि पूरे दिन में कम से कम तीन से चार लीटर, यानी हो सके तो पाँच लीटर तक आप पानी का सेवन करें, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट आयुर्वेदिक दवा है। और दोस्त आयुर्वेदिक दवा आप कोई भी यूज़ करें, चाहे आप नोनी यूज़ करें, डाइबा केयर यूज़ करें, एलोवेरा करें, आंवला तुलसी करें, जो भी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करें, पानी आप दिन भर में भरपूर मात्रा में पिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप पी सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। थैंक यू सो मच दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और अगर।